हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोस्टगार्ड Navik GD, DB और यांत्रिक के लिए स्टेज 1 Section-1 के Maths के चैप्टर Algebra को, और यह Algebra का पार्ट 4 होगा। इससे पहले हमने 3 और भी पार्ट्स दिए हैं Algebra पे, तो जिन्होंने भी उन सभी पार्ट्स को नहीं देखा है, उन सभी लेक्चर्स को नहीं देखा है, तो उसे प्लेलिस्ट से जाकर आप देख सकते हैं। जैसे ही Algebra आपका खत्म होता है तो फिर हम आपके चैप्टर Mathematical simplification को स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो पहले हम फर्स्ट ऑफ ऑल Algebra के बारे में रिलेट कर लेते हैं, Algebra के बारे में हम अच्छे से पढ़ लेते हैं। तो जो भी आपको यहाँ पे क्वेश्चंस बताया जाएगा उन सभी क्वेश्चंस को ध्यानपूर्वक देखिएगा, सुनिएगा और पूरा वीडियोस को कंप्लीटली वॉच कीजिएगा, क्योंकि बच्चे जब तक आप वीडियो को कंप्लीटली वॉच नहीं करते हैं तब तक आपको नॉलेज नहीं होता है, और यह नॉलेज, यह बेसिक नॉलेज आपको एग्जामिनेशन में डेफिनेटली हेल्प करेगा। प्रीवियस बैचेज में हमने जितने भी वीडियोज़ डाले हैं उसे आप ज़रूर जाकर देखें, क्योंकि उन सभी वीडियोज़ आपको एग्जामिनेशन में एकदम बिल्कुल हेल्प करने वाले हैं। उन सभी वीडियोज़ से हमारे प्रीवियस बैचेज में 10 प्लस बच्चों ने सिलेक्शन लिया था और उन सभी बच्चों का कहना है कि सर आपके बताए हुए जितने वीडियोज़ हैं, आपने जैसा जैसा कहा है हमने उन सभी चीज़ों को फॉलो किया, तो आज हमारा सिलेक्शन हुआ है। तो मैं बच्चे आपको फिर से बोलना चाहता हूं कि इस बार हमारा टारगेट है कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे बच्चे सेलेक्ट हो पाए, ताकि यह जानकर हमें भी खुशी हो और आपको भी सफलता अच्छे से मिल पाए। ठीक है, और आपको भी खुशी हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो लेक्चर को। वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। जिस प्रकार से बताया जा रहा है वैसे वैसे आपको पढ़ते चलना है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 1 की बात करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा, if p equal to 999 यानी p equal to 999, then the value of root under cube root of, sorry, then the value of cube root of p into p square plus three p plus three plus one is. कहा जा रहा है कि अगर p का वैल्यू अगर यह दिया गया हो, हिंदी वाले बच्चे समझेंगे, यहाँ पे हिंदी में हमने नहीं लिखा है क्वेश्चंस, कोई मतलब नहीं बनता है। यहाँ पे जो भी बातें हैं हम हिंदी इंग्लिश दोनों में बोलते चल रहे हैं, सो आपको सभी चीज़ समझ में आ रहा होगा। इंग्लिश वाले मीडियम इंग्लिश वाले में समझ लेंगे क्वेश्चंस पढ़ के, और हम जो बोल रहे हैं वो हिंदी बोल रहे हैं और बीच बीच में थोड़ा सा इंग्लिश भी बोल देते हैं, ताकि क्या हो सभी बच्चों को अच्छे से समझ में आते रहे। तो चलिए हम इस क्वेश्चन में बात करने वाले हैं। We have to deal with this questions. तो इसमें कहा जा रहा है कि फर्स्ट क्वेश्चन में कि if p equal to triple nine then the value of cube root of p into p square plus three p plus three plus one is. ठीक है, चलिए अब हम इसको प्रोसीड करेंगे। Now we proceed. तो इसमें जो हमारा स्टेप्स होगा, इसमें जो हमारा स्टेप्स होगा वो क्या होगा, तो सबसे पहले first of all we have to arrange our given value, यानी ये जो हमारा वैल्यू है इनको क्या करेंगे हम अरेंज करेंगे। तो इन्हें चलिए हम अरेंज करते हैं। तो ये हमारा हो गया क्यूब रूट ऑफ, यहाँ पे p का क्यूब कर देंगे, p से क्या करेंगे सभी में मल्टीप्लाई कर देंगे, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका p का क्यूब हो जाएगा। देन आपका लिखाएगा थ्री पी स्क्वायर plus three P plus one, ठीक है, ये आपका वैल्यू हो गया। ये आप देख सकते हैं A cube plus B cube क्या है, ए क्यूब, ये ए क्यू हो जाएगा, इसको आप बी क्यू मान सकते हैं, A cube plus B cube plus three A B plus three B C, ठीक है। तो ये आपका जो फॉर्मूला बनता है वो बनता है ए प्लस बी का होल क्यूब, यानी वन प्लस पी प्लस वन का होल क्यूब, ठीक है। और ये क्या है, पहले से क्यूब रूट है तो पी प्लस वन का होल क्यूब, और इस पर क्या है आपका वन अपॉन थ्री आएगा, क्योंकि रूट अंडर जब हटता है आपका रूट अंडर हटता है तो क्या आता है, ये आपका वन बाई टू आता है। उसी प्रकार क्यूब रूट हटेगा तो ये वन अपॉन थ्री आ जाएगा, ठीक है, समझ सकते हैं आप। तो नेक्स्ट यहाँ पे क्या होगा, ये थ्री से ये थ्री कट जाएगा, वैल्यू हो जाएगा पी प्लस वन। देन हम क्या करेंगे, पी के वैल्यू को पुट कर देंगे, तो ट्रिपल नाइन प्लस वन यानी क्या हो जाएगा आपका वन थाउजेंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चे आपका, ये आपका हो जाएगा वन, यहाँ पे लिख देते हैं वन थाउजेंड। ऑप्शन मैच करेंगे, option number A is the right answer, ठीक है। तो इस प्रकार से इन सभी क्वेश्चंस को हम बनाते हैं। ये जो भी आपको बताया जा रहा है तो इनको आपको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। क्वेश्चंस आसान होते हैं Algebra में, आपके जो भी क्वेश्चंस आते हैं Section-1 में, वो एक बच्चे टेंथ लेवल के क्वेश्चंस होते हैं, और टेंथ लेवल के क्वेश्चंस बिल्कुल आसान होते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे एक राइट अप्रोच की जरूरत होती है और वह राइट अप्रोच आपको हम सिखाएंगे। सो आपको उसको देखते चलना है, सीखते चलना है। ये आप तभी सीख पाइएगा जब आप कंप्लीटली वीडियो को वॉच कीजिएगा बिना स्किप किए हुए। वीडियो को फास्ट कर लीजिए, वीडियो को फास्ट मोड में देखिए, लेकिन जब भी देखिए तो पूरा वीडियो को देखिए, ठीक है। आइए बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू में कहा जा रहा है कि ये आपको इतना बड़ा वैल्यू दिया जा रहा है, ठीक है, इतना बड़ा आपको वैल्यू दिया जा रहा है, तो आपको इसके पूरे आंसर बताने हैं, यानी इसका वैल्यू क्या होगा, ठीक है। हालांकि ये क्वेश्चंस आपके Simplification में भी आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे भी इसको Algebra में भी डाला जा सकता है, ठीक है। तो चलिए, <clears throat> तो यहाँ पे हम इसको भी बनाने के लिए थोड़ा सा हम दिमाग लगाएंगे, इसको भी बनाने के लिए थोड़ा सा हम दिमाग लगाएंगे। तो यहाँ पे हम एक आपको नोट करके फार्मूला लिखवाएंगे, इस फार्मूला को आप याद रखिएगा। जो भी हम नोट करके लिखवाते हैं उसको आप एक कॉपी में नोट करते चलिए और इसको हमेशा याद करते चलिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे आप लिखिएगा फार्मूला एक कि A cube plus B cube plus C cube, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equal to A plus B plus C into में, ठीक है, A plus B plus C into में A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus A C, ठीक है। तो ये आपको एक फार्मूला होता है आपको जो कि याद करके रखना है, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equal to A plus B plus C into A square plus B square plus sorry minus A B minus B C minus A C, ठीक है। तो चलिए इन फार्मूले पे हम इसको क्या करेंगे, देखिएगा इसको कैसे हम इस फार्मूले पे लाने की कोशिश करेंगे। तो आपको ये हमारा दिख रहा होगा कि one by three, one by three, one by three, ये तीनों क्या है, मल्टीप्लीकेशन में है। तो हम इसको लिख सकते हैं यहाँ पे सिंपली वन बाई थ्री का होल क्यूब, ठीक है। हम इसको लिख सकते हैं वन बाई थ्री का होल क्यूब। चलिए मार्कर चेंज कर लेते हैं।
नेक्स्ट क्या है, प्लस में वन बाई फोर तीन बार लिखा गया है तो इसको हम लिख सकते हैं वन बाई फोर का होल क्यूब। फिर आपको क्या लिखा गया, वन बाई फाइव लिखा गया है, तो हम यहाँ पे वन बाई फाइव का होल क्यूब लिख सकते हैं। फिर क्या लिखा गया, minus three into A B C, यानी one by five, one by four, one by three, इसको ए मानते हैं, बी मानते हैं, इसको सी मानते हैं, तो ये लिखा गया है ए बी सी, यानी one by three into one by four into में वन बाई फाइव, ठीक है, ये ऐसा आपको लिखा गया हुआ है। देन नीचे क्या लिखा गया है, नीचे लिखा गया है वन अपॉन थ्री का स्क्वायर प्लस वन अपॉन फोर का स्क्वायर प्लस वन अपॉन फाइव का square minus one upon three into one upon four, minus को क्या करेंगे, सभी से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर क्या हो जाएगा minus one upon four into one upon five, ठीक है, फिर minus one upon five into one upon three, ठीक है, ये आपका क्या हो गया, नीचे वाला वैल्यू हो गया, ठीक है। नेक्स्ट पेज लेते हैं। नेक्स्ट पेज में हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से और सिंप्लीफाई करेंगे। यहाँ पे हमारा है A cube plus B cube plus C cube, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है, माइनस थ्री ए बी और सी। चलिए तो इसको क्या करेंगे हम, अपने जो हमारा फॉर्मूला दिया गया है, कौन सा फॉर्मूला, ये ऊपर, इस पर हम क्या करेंगे, इसको तोड़ेंगे, ठीक है। चलिए तो इसको तोड़ के दिखाते हैं आपको, ये है, ठीक है, इस तरह से पार्टीशन कर देते हैं। तो इसको हम तोड़ के अब दिखाते हैं आपको। तो इस पूरे फार्मूला को हम इस पर तोड़ देंगे, तो A plus B plus C यानी one by three plus one by four plus one by five, ठीक है। साथ ही में क्या होगा, ब्रैकेट लिख के ए क्यू सॉरी ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर माइनस ए बी, ठीक है, minus A B minus B C minus B C minus A C, ठीक है। ये ऊपर का वैल्यू हो गया, नीचे का वैल्यू क्या है आपका, नीचे का वैल्यू है वन बाई थ्री का square plus one by four का स्क्वायर प्लस वन बाई फाइव का स्क्वायर, वन बाई थ्री का स्क्वायर प्लस वन बाई फोर का स्क्वायर प्लस वन बाई फाइव का square minus one by three, one by four, one by four, one by five और one by five, one, one by three, यानी ये सेम चीज़ है, ठीक है। One by three into one by four minus one by four into one by five minus one by three into one by five, ठीक है, मैच कर लेते हैं। चलिए ठीक है, मैच कर रहा है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये वाला ऊपर वाला पूरा वैल्यू, ये वाला ऊपर वाला पूरा वैल्यू ये आपके इस नीचे वाले वैल्यू से कट जाता है और बच क्या जाता है, सिर्फ आपके पास बच जाता है one by three plus one by four plus one by five, ठीक है, ये हमारा वैल्यू बच जाता है। तो इस वैल्यू, ये जो हमारा वैल्यू बच जाता है, तो अब हम इसका क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे तो एलसीएम सिक्सटी आ जाएगा और क्या ऊपर क्या लेंगे, इन सभी सिक्सटी से काटेंगे तो थ्री को सिक्सटी से काटेंगे तो क्या होगा, ट्वेंटी टाइम्स, ये आपका फिफ्टीन टाइम्स, ये आपका ट्वेल्व टाइम्स। तो ऊपर एडिशन कर लेंगे तो आपका आ जाएगा फोर्टी सेवन, नीचे है आपका सिक्सटी, तो आंसर क्या हो जाएगा फोर्टी सेवन बाई सिक्सटी, यानी option number C is the right answer, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं। थ्री में क्या कहा जा रहा है, थ्री में कहा जा रहा है कि if A equal to four point three six, B equal to two point three nine and C equal to one point nine seven, then the value of A cube minus B cube minus C cube minus three A B C. ठीक है, तो चलिए हमने आपको A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का हमने फार्मूला आपको यहाँ पे याद करवाया, यहाँ पे लिखा है और आपको यह याद कर लेना है। ठीक है, यहाँ पे हम आपको एक और फार्मूला देते हैं। देखिए बच्चे, प्रीवियस बैचेज के जो सैम्पल पेपर थे उसको भी हमने आपके लिए अपलोड कर दिया है चैनल पे, तो वो आपके प्रीवियस बैचेज के प्लेलिस्ट में ही मिल जाएंगे, नहीं तो आप सिंपली सर्च करके भी देख सकते हैं। ठीक है, तो वहाँ से आप देखिएगा ऐसे टाइप के भी क्वेश्चंस उसमें वहाँ पे आपको पूछे गए हैं, तो इस सभी प्रकार के क्वेश्चंस को आपको अच्छे से प्रैक्टिस करते चलना है। जो भी आपके पास बुक्स है उसको भी फॉलो करते चलिए। बुक्स के लिए हम जल्दी से एक वीडियो देंगे जो कि क्या होगा, आपको हेल्प करेगा कि आपको किस प्रकार के बुक्स लेने हैं। देखिए यहाँ पे ए बी सी का वैल्यू दे दिया जा रहा है, तो A cube plus B cube, sorry A cube minus B cube minus C cube minus three A B C का वैल्यू आपको बताने हैं। ठीक है, देखिए अगर बच्चों वीडियो फास्ट लग रहा होगा तो उसको आप स्लो करके देख सकते हैं। ठीक है, अगर आपको जैसा लग रहा है आप फास्ट या स्लो, आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा ताकि हम उसको अच्छे से और सुधार पाएंगे। ठीक है, आइए A cube minus B cube minus C cube minus three A B C का वैल्यू क्या होता है, इसको हम थोड़ा सा याद कर लेते हैं। चलिए, तो इसको हम, इसका वैल्यू होता है वो हम आपको यहाँ पे लिख कर बताते हैं, ये आपको वैल्यू याद रखना है। A cube minus B cube minus C cube minus three A B C का वैल्यू होता है half of A minus B minus C. याद रखिएगा half of A minus B minus C bracket में ए माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है, प्लस बी माइनस सी का स्क्वायर प्लस सी माइनस ए का स्क्वायर। ठीक है, ये क्या होता है, इसका वैल्यू होता है। तो ये वैल्यू अगर आप याद करते हैं तो आपको क्या होगा, एकदम सिंपल होगा बनाने में। याद रखिएगा इस वैल्यू को, इस वैल्यू को आप पिछले वाले वैल्यू के तौर पर भी याद रख सकते हैं। इस वाले वैल्यू को, यानी ये जो आपका क्वेश्चन है, यानी A cube minus B cube minus C cube minus three A B C को आप ये जो हमारा पिछला वैल्यू था इस पर भी आप बेस्ट इसको बना सकते हैं। कैसे देखिएगा, हम कैसे करेंगे इसको देखिएगा। इसको हम अगर ए क्यू मान लें और इसको क्या मान लें, इसको मान लें प्लस में और इसको माइनस बी का क्यू मान ले, ठीक है, फिर प्लस में माइनस सी का क्यू मान ले, minus three A B C. तो ये क्या होगा, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, A plus B plus C into में A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus A C. तो आप इसको ऐसा लिख सकते हैं, ए प्लस बी यानी माइनस बी माइनस सी ऐसा लिखा जाएगा, साथ ही में क्या लिखाएगा, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर माइनस ए बी, यानी माइनस ए बी पहले से माइनस में तो प्लस ए बी हो जाएगा, minus B C, minus B C यानी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और एक माइनस है तो माइनस बी सी, और ये क्या हो जाएगा आपका प्लस ए सी। ये भी आपका एक फार्मूला होगा। तो यानी एक ये फार्मूला एक ये फार्मूला, दोनों फार्मूला को आपको याद रखना है। तो आपको जिस प्रकार से याद रखिएगा, दोनों का यूजेज होते हैं और दोनों के अलग अलग यूजेज हैं, दोनों के अलग अलग इंपॉर्टेंस भी है, सो आपको दोनों याद करके रखना है। ठीक है, चलिए तो इस क्वेश्चन को हम बना लेते हैं।
इस क्वेश्चन में हमारा ए का वैल्यू क्या दिया गया है, हमें ए का वैल्यू दिया गया है, हमें ए का वैल्यू क्या दिया गया है, ए का वैल्यू में दिया गया है four point three six, four point three six, two point three nine, one point nine seven. B का वैल्यू क्या दिया गया है टू पॉइंट थ्री नाइन, सी का वैल्यू दिया गया है वन पॉइंट नाइन सेवन। ठीक है, तो हम निकालेंगे A minus B minus C का वैल्यू। ठीक है, क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे दिया गया है, तो A minus B minus C का वैल्यू निकाल लेते हैं। तो four point three six minus two point three nine minus one point nine seven, इसे ऐड करेंगे तो वैल्यू कितना आ जाएगा हमारा, इसे जैसे ही आप ऐड कीजिएगा तो वैल्यू आएगा फोर पॉइंट थ्री सिक्स और इसे ऐड कीजिएगा तो आपका आएगा फोर पॉइंट थ्री सिक्स, ये से ये कट जाएगा, वैल्यू क्या आ जाएगा आपका जीरो हो जाएगा। क्या आ जाएगा, वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हमारा वैल्यू है A cube minus B cube minus C cube minus three A B C, इसमें आपको A minus B minus C ये लिखा गया है, देखिए ऊपर वाला वैल्यू ये लिखा गया है और इसमें क्या है इतने वाले वैल्यू से मल्टीप्लाई है, तो हम यहाँ पे सिंपली इसको क्या लिखेंगे जीरो के बराबर लिख देंगे। हालांकि आप यहाँ पे भी डालिएगा तभी जीरो हो जाएगा, तो जीरो में समथिंग कुछ मल्टीप्लाई करेंगे तभी वैल्यू क्या आ जाएगा हमारा जीरो ही आएगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो गया, इसके आंसर हो गए जीरो। क्या हो गया इसका आंसर आपके जीरो आ गए। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। फोर में कहा जा रहा है कि if for non zero, कहा जा रहा है कि if for non zero x square minus four x minus one equal to zero, then the value of x square plus sorry x square plus one upon x square आपका वैल्यू बताना है। ठीक है, तो आपको दिया जा रहा है x square minus four x minus one equal to zero, तो हम इसको लिख सकते हैं x square minus one equal to four x. ठीक है, और दोनों साइड क्या करेंगे, डिवाइडिंग करेंगे, dividing dividing both both side by x. याद देखिएगा बच्चे, हम जिस लेवल से आपको क्वेश्चंस बता दे रहे हैं, अगर आप उसमें उतने लेवल के क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ लीजिएगा तो डेफिनेटली आपके एग्जामिनेशन में जो भी क्वेश्चंस आएंगे आप उसको आसानी से बना पाइएगा, क्योंकि इससे जब भी क्वेश्चंस आएंगे तो थोड़ा कम ही लेवल में क्वेश्चंस आएंगे, इससे ज़्यादा टफ क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे आपको। ठीक है, तो dividing both side by x, x से डिवाइड कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा एक्स, ये हो जाएगा वन अपॉन एक्स, ये इक्वल टू फोर हो जाएगा। आपको x square plus one upon x square का वैल्यू दिया जा रहा है, तो क्या करेंगे अब हम squaring, squaring both side, both side को क्या करेंगे स्क्वायरिंग कर देंगे, तो ये आपका हो गया x minus one upon x का स्क्वायर इक्वल टू फोर का स्क्वायर, ये हो गया x square plus one upon x square minus क्या हो गया two into x into one upon x equal to sixteen, ये एक्स एक्स कट गया, तो यहाँ पे हमें वैल्यू क्या मिला, यहाँ पे सॉरी एक सेकेंड रुक जाइए, चलिए यहाँ पे हमें वैल्यू मिल गया x square plus one upon x square equal to sixteen plus two कितना होगा एटीन होगा, सिक्सटीन प्लस टू कितना जाता है एटीन हो जाता है। ऑप्शन मैच कर लेंगे, option number D is the right answer. Question number five क्या है हमारा, फाइव में कहा जा रहा है कि if four b square plus one upon b square is equal to two, तो then the value of eight b square plus one upon b cube, sorry then the value of eight b cube plus one upon b cube. अगर four b square plus one upon b square का वैल्यू दो है तो eight b cube plus one upon b cube का वैल्यू क्या होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। देखिएगा हम कैसे बनाते हैं इसको। ये जो वैल्यू है इसको हम अरेंज करेंगे और इस वैल्यू से हम इसको लाएंगे। देखिए कैसे हम लाते हैं।
तो ये जो वैल्यू है इसको हम क्या लिख सकते हैं, इस फोर बी स्क्वायर को हम टू बी का होल स्क्वायर लिख सकते हैं प्लस में वन अपॉन बी का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, टू के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका टू बी का whole square plus one upon B का होल स्क्वायर, देखिए A square plus B square, ठीक है, और क्या लिखेंगे हम, प्लस ए बी, यानी प्लस ए बी यानी कहने का मतलब plus two into A into B plus two into A into B minus two into A into B, sorry A into B equal to क्या हो गया, टू हो गया, ठीक है। तो देखिएगा ये हुआ बच्चे, यहाँ पे हम ए प्लस बी के होल स्क्वायर के टर्म में इसको तोड़ने की कोशिश करें, अगर इसे हम इसको काट दे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस कारण से। और इतने वाले पूरे वैल्यू को आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिख पाइएगा, क्या लिख पाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी two B plus one upon B का होल स्क्वायर, ठीक है, two B plus one upon B का होल स्क्वायर। और ये क्या होगा, ये बी से एक बी कट जाएगा और ये आपका हो जाएगा सिंपली फोर, तो फोर प्लस टू कितना आता है, फोर प्लस टू होता है आपका सिक्स होता है। तो two B plus one upon B का होल स्क्वायर यानी two B plus one upon B is equal to root under six, क्या गया, रूट अंडर सिक्स आ गया, ठीक है। तो ये हमें एक वैल्यू मिला। हम क्या करेंगे, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे, तो लिखेंगे यहाँ पे क्यूबिंग, क्यूबिंग या फिर लिखेंगे टेक क्यूब बोथ साइड, ठीक है, take cube both side of equation first. Equation first के क्या करेंगे, बोथ साइड हम क्यूब ले लेंगे, ठीक है। तो बोथ साइड चलिए क्यूब ले लेते हैं, यानी two B plus one upon B का whole cube is equal to root under six का होल क्यूब, ठीक है। तो रूट अंडर सिक्स का होल क्यूब को आप सिक्स रूट सिक्स लिख सकते हैं और इसका क्यूब कीजिएगा तो एट बी क्यूब हो जाएगा plus one upon B cube हो जाएगा, ठीक है, plus three into two B into one upon B, okay. क्या कर रहे हैं हम, ए प्लस बी का होल क्यूब यानी A cube plus B cube plus three A B into A plus B यानी two B plus B, two B plus one upon B, A plus B यही हो गया, इक्वल टू हो गया सिक्स रूट अंडर सिक्स, ठीक है। तो ये आपका एट बी क्यूब हो गया plus one upon B cube हो गया, बी से बी कट जाएगा, वैल्यू आ जाएगा सिक्स, और two B plus one upon B का वैल्यू क्या है, हमें मिला है यहाँ पे रूट सिक्स, तो six root six equal to six root six, ठीक है। ये सिक्स रूट सिक्स से सिक्स रूट सिक्स कट जाएगा, वैल्यू आ जाएगा eight B cube plus one upon B cube is equal to zero, ठीक है। ऑप्शन मैच करेंगे, option number A is the right answer, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं, इस ऐसा कहने का मतलब यह नहीं है कि यही क्वेश्चन आपके पास आ जाएगा। ये जो तरीका सिखाया जा रहा है, ये जो आपको मेथड सिखाया जा रहा है, जितने सारे आप क्वेश्चंस बनाए हैं उन सभी क्वेश्चंस को अगर आप अच्छे से ध्यानपूर्वक बनाते हैं, ध्यान में रखते हैं सभी अप्रोच को, तो यह अप्रोच आपको एग्जामिनेशन में हेल्प करेगा, ठीक है, ताकि आपका समय बच पाए। नेक्स्ट आपका question number six, x plus one upon x is equal to three. तो आपको वैल्यू बताना है x cube plus one upon x बटे x square minus x plus one, ठीक है। तो x plus one upon x equal to three दिया जा रहा है, तो आप क्या कीजिए, इस वाले वैल्यू में, इस वाले वैल्यू में हम क्या करेंगे, इसका यूज करेंगे। तो ये आपका हो गया x cube plus one upon x is equal to, sorry, upon upon x square minus x plus one, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे क्या करेंगे, एक्स से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। तो ये हो जाएगा x cube upon x plus one upon x हो जाएगा और ये स्क्वायरिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वन अपॉन एक्स का स्क्वायर हो जाएगा। नीचे क्या हो जाएगा आपका x square upon x minus x upon x plus one upon x, ठीक है। चलिए यहाँ पे आपका हो जाएगा x square plus one upon x square बटे में x plus one upon x minus one, ठीक है। नेक्स्ट क्या है यहाँ पे, ये x square plus one upon x square को आप लिख सकते हैं, a square plus b square को आप लिख सकते हैं a plus b, a plus b का whole square minus two, minus two into a into b यानी two into x into one upon x, x x कर जाएगा, वैल्यू फिर भी टू ही आएगा, इसका आंसर हम डायरेक्टली यहाँ पे टू ही लिख रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका टू ही लिखा जाएगा। अपॉन क्या लिखेंगे नीचे, अपॉन नीचे लिख देते हैं x plus one upon x minus one, ठीक है। X plus one upon x का वैल्यू हमें थ्री दिया जा रहा है, तो थ्री का स्क्वायर क्या होता है, थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, नाइन माइनस टू हो जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा थ्री माइनस वन, तो नाइन माइनस टू कितना होता है सेवन, और थ्री माइनस वन क्या होता है टू होता है, सेवन बाई टू यानी ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven में कहा जा रहा है fifty percent of P minus Q is equal to thirty percent of P plus Q. तो आपको बताना है पी इज टू क्यू का रेशियो यानी पी इज टू क्यू का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, बहुत बार पूछे जाते हैं, तो इस बार भी पूछे जाने के पूरे चांसेस बनेंगे, ठीक है। तो इसको आप वी बी आई मान सकते हैं। तो thirty fifty percent of P minus Q is equal to thirty percent of P plus Q. तो fifty percent of P minus Q का निकाल लेते हैं। तो फिफ्टी परसेंट तो कहने का मतलब fifty upon hundred into P minus Q is equal to thirty upon hundred into P plus Q. ये टू टाइम्स क्या होगा, ये टू टाइम्स और ये आपका थ्री अपॉन टेन रहने देते हैं, तो ये वन अपॉन टू हो जाएगा P minus Q is equal to three upon ten P plus Q. ये टू फाइव टाइम्स कर जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा five P minus five Q is equal to three P plus three Q, ठीक है। तो ये फाइव पी में से किया तो टू पी हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा पाँच तीन आठ, आठ क्यू, एट क्यू यानी टू फोर जाए एट, तो ये आपका वैल्यू हो जाएगा P equal to four Q. तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि P upon Q is equal to क्या होगा, P upon Q is equal to four upon one, क्या होगा फोर अपॉन वन यानी four is to one, option number B is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट बढ़ते हैं। एट में क्या कहा जा रहा है कि x is equal to a plus one upon a, y is equal to a minus one upon a. तो आपको वैल्यू बताना है x to the power four plus y to the power four minus two x square y square, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं कि x to the power four plus y to the power four minus two x square y square को अरेंज करेंगे। तो ये हमें दिख रहा है, ये हमें क्या दिख रहा है, ये हमें दिख रहा है एक्स स्क्वायर, क्या दिख रहा है बच्चे, x square minus y square का होल स्क्वायर, ठीक है। अगर इसको आप वैल्यू इसको तोड़िएगा ए माइन ए माइनस बी के होल स्क्वायर को, तो ये मिलेगा ए स्क्वायर यानी x square x to the power four plus y square यानी y to the power four into में क्या होगा, sorry minus times of two into x square y square, तो ये हमें ऊपर दिख रहा है। तो ये x square minus y square का होल स्क्वायर यानी ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे टूट रहा है। तो ए माइनस बी और ए प्लस बी क्या होगा, ये ए माइनस बी और ए प्लस बी इसको हम तोड़ सकते हैं। तो इसे हम क्या लिखेंगे, इसे हम लिख सकते हैं ए माइनस बी यानी ए माइनस बी into a plus b, और इसका क्या है आपका स्क्वायरिंग तो रहेगा ही। तो हम अगर x माइनस वाई और x प्लस वाई का वैल्यू फाइंड कर ले तो हमें आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं। तो a माइनस बी यानी a plus a a x minus y निकाल लेते हैं, तो a plus one upon a minus a plus one upon a cut गया, वैल्यू आ गया, सॉरी ए कटेगा ना, ए कटेगा, ए कटेगा तो वैल्यू क्या आएगा, ए कटेगा तो वैल्यू आएगा a two upon a, two upon a, a plus b यानी एक्स प्लस वाई, तो a plus one upon a plus a minus one upon a, one upon a से वन अपॉन ए कटेगा, वैल्यू क्या आ जाएगा ए प्लस ए यानी टू ए आ जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट पेज ले लेते हैं, ठीक है। तो इसको टू मान लेते हैं, इसको थ्री मान लेते हैं। तो लिखेंगे from equation first second and third, तीनों इक्वेशन से क्या दिख रहा है हमें, वैल्यू दिख रहा है हमें, क्या दिख रहा है वैल्यू हमें, यहाँ से, यहाँ से दिख रहा है x to the power four, x to the power four plus y to the power four minus two x square y square, नीचे इक्वल टू लिखेंगे। और यहाँ पे हम लिख सकते हैं इसको, यहाँ पे हम इसको क्या लिख सकते हैं, two a, two upon a into two a, sorry two upon a into two a का होल स्क्वायर, ये से कट गया, ये हो जाएगा फोर, फोर का स्क्वायर वैल्यू आता है आपका सिक्सटीन, क्या आता है वैल्यू आपका सिक्सटीन आता है, यानी option number C is the right answer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर क्या है, क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि if root under one minus x cube upon hundred is equal to three by five, तो वैल्यू ऑफ एक्स का वैल्यू बताना है, यानी then the value of x is equal to, ठीक है, तो एक्स का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। चलिए तो इसको हम क्या करेंगे, सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। ये root under one minus x cube upon hundred है equal to three upon five है, स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देंगे तो ये one minus x cube upon hundred is equal to हो गया नाइन अपॉन क्या हो गया, नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो एक्स क्यूब अपॉन हंड्रेड ये वैल्यू किसके बराबर हो गया, one minus nine upon twenty five. तो one minus nine upon twenty five का वैल्यू क्या आ जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगा सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव हो गया, तो यहाँ से हो गया एक्स क्यूब, क्या हो गया, यहाँ पे क्या हो गया हमारा वैल्यू, यहाँ पे वैल्यू हो गया हमारा x cube is equal to, x cube is equal to sixteen into hundred upon twenty five, ठीक है। तो पच्चीस चौके सौ यानी पच्चीस को फोर टाइम्स कर जाएगा, तो ये क्या हो गया फोर का क्यूब हो गया, सिक्सटीन इंटू फोर क्या होगा फोर का क्यूब हो गया, क्योंकि सिक्सटीन को हम फोर का स्क्वायर लिख सकते हैं, तो सिक्सटीन एक्स का क्यूब इक्वल टू फोर का क्यूब, तो एक्स इक्वल टू यहाँ से हमें फोर मिल गया। ऑप्शन मैच करेंगे, option number B is the right answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है, ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। इसमें क्या कहा जा रहा है कि पी का वैल्यू अगर एक सौ एक दिया गया हो तो आपको इसका वैल्यू बताना है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन हमने अभी आपको तुरंत दिया है, अभी जब जस्ट आपके स्टार्टिंग में ही क्वेश्चन नंबर वन में ही इस क्वेश्चन को करवाया है, तो ये क्वेश्चन आपके लिए क्या हो गया, होमवर्क में, होमवर्क के तौर पर हो गए, ठीक है। तो आप इसको जरूर बनाइएगा और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आपको इसका आंसर क्या आया, ठीक है। तो चलिए बच्चे इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, और जरूर लिखिएगा क्योंकि नहीं लिखते हैं तो समझते हैं कि आप पढ़ाई नहीं कर पा रहे, नहीं कर रहे हैं पढ़ाई, तो आपको सिंसियर होकर पढ़ाई करना पड़ेगा क्योंकि समय आपके एग्जामिनेशन के देखते देखते ही नज़दीक आ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए रखते हैं वीडियो को यहीं पर। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।